लबनान का हिजबुल्ला गाजा युद्ध के बीच इसराइल को ऐसे ऐसे जटके दे रहा है जिसकी वज़ा से उत्री बॉर्डर पर इसराइली फॉज की कमर तूटती जा रही है पहले तो सेनिकों की जान का नुकसान वहीं दूसरी तरफ नुकसान सेन्ने उकर्णों और हत्यारों का जिनकी कीमत अर्बोड डॉलर में है इसराइली सेना को हिजबुला के साथ अगोशित जंग लड़ना सबसे ज्यादा महगा पड़ रहा है और तो और हिजबुला अब इसराइल के कई सम्वेदन शील सैने ठिकानों की जानकारी तक ले चुका है जिसकी वज़ा से इसराइल के भीतर सैने ठिकानों, हतियार कार खानों और फैक्ट्रियों जैसे एहम टार्गेट अब हिजबुला के निशाने पर हैं और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने 11 अगस्त 2024 को इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई बड़े हमले किये हैं इसके बाद करीब 9.15 मिनिट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अल राहिब मिलिटरी साइट पर जमा हो रहे इसराइली सैनिकों के उपर हमला कर दिया और इसके बाद बिरकत रिशा मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने आईडियफ के जमावडे पर सीधे रॉकेट दागे हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले के ठीक बाद मिताद बैरिक्स पर इसराइली सैनिकों के एक और जमावडे पर अटेक कर दिया और इसके तकरीबन पाँच मिनट बाद ही हिजबुला के लड़ाकों ने अलमलीकिया मिलिटरी साइट पर एक बड़ा ड्रोन अटेक किया है इस हमले में हिजबुला ने आईडियफ के जासुसी उपकर्णों को उड़ाने का दावा किया हिजबुला के मुताबिक उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में आईडियफ के अल आलम सैनने अड़े पर भी कई जासुसी उपकर्णों को ध्वस्त कर दिया है और इसी सैनने अड़े पर शाम गो करीब 4 बज कर 22 मिनट पर कई रॉकेट भी फायर किये गए और इस हमले के बाद हिजबुला ने एक बार फिर से आलमलीकिया सैनने अड़े पर फर्स्ट परसन व्यू ड्रोन फायर कर दिया और शाम होते होते करीब 7 बच कर 20 मिनट पर हिजबुला ने इसराइल लेबनान सीमा पर बसे आलजिर्दा मीटिंग पॉइंट पर एक और हमला किया यहाँ पर भी इसराइली सैनने के खट्टा हो रहे थे आपको बता दे की इन हमलों से पहले इसराइली सैना ने हिजबुला को बहुत बड़ा जटका दिया था दरासल आईडियफ ने अपने हवाई हमलों में तीन बड़े लड़ाकों को मार गिराया था आईडियफ ने लिबनान के बलिदा कबजे में हिजबुल्ला के लड़ा के मुहमद हानी हैदर को धेर कर दिया था इसके बाद हदाता कस्बे के अली समीर हिजाजी को भी आईडियफ ने मार गिराया था और इसके बाद लिबनान के बेतलिफ कस्बे के हुसेन गद्बान की भी इसराइली सेना ने हत्या कर दी आपको बता दे कि इसराइली सेना ने अलताइबे और मारोब कस्बे और यातेर के बाहरी इलाकों पर बंबारी की थी जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है और इस हमले को लेकर लिबनान की न्यू जेजंसी अलमयादीन का कहना है कि इस हमले में पांच इसराइली मूल के लोग घायल हुए है